आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Shekhawati lecture और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Rpsc 2nd grade भर्ती से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा ये अभी-अभी यानी आज की डेट में 10 फरवरी 2024 को ये जो है आदेश जारी किया है। और ये किससे रिलेटेड है ये आप देखिए, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा आयोजित वरिष्ठ अध्यापक माध्यमिक शिक्षा परीक्षा 2022 विषय अंग्रेजी में गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र हेतु अंतिम रूप से चयनित पात्र एवं अभिशास्त्रित अभ्यर्थियों को संभाग आवंटन कर नियुक्ति एवं पद स्थापन के संबंध में। तो ये Second grade भर्ती 2022 विषय अंग्रेजी के जो टीएसपी और नॉन टीएसपी एरिया के जो टोटल अभ्यर्थी हैं उनको संभाग आवंटित किया जाना है और संभाग आवंटित के साथ साथ नियुक्ति और पद स्थापन का आदेश जो है वो जारी किया जाना है, उससे रिलेटेड ये आदेश जारी किया गया है। तो मैं आपको बता दूं कि Second grade भर्ती विषय अंग्रेजी इसके अंदर कुल जो अभ्यर्थी हैं 1564 हैं जिनको नियुक्ति प्रदान की जानी है। इसमें टीएसपी एरिया के 103 अभ्यर्थी हैं और नॉन टीएसपी एरिया के 1461 अभ्यर्थी हैं। ठीक है, तो इनकी जो काउंसलिंग है वो 14 फरवरी 2024 को आयोजित की जाएगी। ठीक है, काउंसलिंग की डेट है 14 फरवरी 2024 और इनके कार्यभार ग्रहण करने की जो डेट है, लास्ट जो तारीख है वो है 6 मार्च 2024। तो जिस दिन इनकी काउंसलिंग होगी उसी दिन इनकी नियुक्ति और पद स्थापन का आदेश भी जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो लास्ट डेट जो है कार्य ग्रहण करने की वो 6 मार्च 2024 है। इनको 6 मार्च 2024 से पहले पहले जाकर के और संबंधित संस्था के अंदर अपनी नियुक्ति अपना कार्यभार ग्रहण करना है। ठीक है, इसमें जो महत्वपूर्ण बात है एक कि ऐसे अभ्यर्थी जिनकी डिग्री जो है राजस्थान से बाहर की संस्था की या विश्वविद्यालय से है, उनका पहले क्या होगा, विभागीय स्तर पर उनके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे, शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता वाले दस्तावेज जो है वो चेक किए जाएंगे और वैध पाए जाने पर ही उनकी नियुक्ति या पद स्थापन का आदेश जारी किया जाएगा। ठीक है, तो इसमें ये स्पष्ट रूप से कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थियों की फिलहाल काउंसलिंग कराई जानी है। नियुक्ति या पदस्थापन आदेश संबंधित विश्वविद्यालय या संस्था द्वारा अभ्यर्थी के प्रमाण पत्र वैध व मान्य पाए जाने पर नियुक्ति या पदस्थापन आदेश जारी किया जाए। तो पहले अभ्यर्थियों की, ऐसे अभ्यर्थियों की जिनकी डिग्री बाहर से है, अदर स्टेट की है, ठीक है, उनके पहले डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे, उसके पश्चात वो वैध पाए जाने के बाद ही उनकी नियुक्ति का आदेश जारी किया जाएगा। तो फिलहाल उनकी सिर्फ काउंसलिंग की जाएगी, ठीक है। और बाकी जो अभ्यर्थी हैं, शेष जो अभ्यर्थी हैं, उनकी काउंसलिंग के दिन ही नियुक्ति और पद स्थापन के आदेश जो है वो जारी कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपकी जो, आपका जो नियुक्ति और पद स्थापन का आदेश जारी होगा तो आपको विद्यालय जो मिलेगा, संस्था जो मिलेगी, वो इस प्राथमिकता क्रम में दी जाएगी। ये आप देख सकते हैं। इसमें पहला पॉइंट ए है, ठीक है। तो इसके अंदर ये निर्धारण कर रखा है प्राथमिकता क्रम में कि पहले कौन सी स्कूल के अंदर आपको ज्वाइनिंग प्रदान की जाएगी, उसके पश्चात कौन सी स्कूल में। तो ये ए, बी, इसके बाद में निर्देश आप पढ़ सकते हैं, सी, फिर डी, फिर ई, और ई के अंदर भी फिर अलग-अलग है। वरीयता का निर्धारण जो है, पहले किसको पद स्थापन किया जाएगा, कहाँ पर किसको वरीयता प्रदान की जाएगी, ये इसमें आप देख सकते हैं। फर्स्ट पे पहले 40% या अधिक दिव्यांगता वाले अभ्यर्थी आएंगे, फिर विधवा महिला, ठीक है। इसके बाद में ये इस प्रकार से ये वरीयता क्रम का निर्धारण किया गया है, इनको आप पढ़ सकते हैं। ये वरीयता क्रम है, इनको आप पढ़ लीजिए आराम से, ठीक है। ये 12 तक है, 12 तक है, इनको आप पढ़ लीजिए। और फिर ये नियुक्ति से संबंधित निर्देश हैं, तो आपको कार्य ग्रहण करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स बनवाने हैं, उससे पहले पहले क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने हैं, ये निर्देश दिए गए हैं। इस पर मैंने अलग से भी वीडियो अपलोड करके आपको जानकारी प्रदान की है। आप चाहें तो इसी प्लेलिस्ट के अंदर मेरा वो वीडियो देख सकते हैं कि कार्यभार ग्रहण करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है वो आवश्यक होते हैं, ठीक है। तो वो वीडियो आप देखिएगा, और बाकी इसके अंदर भी आप चाहें तो देख सकते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने हैं, ठीक है। ये आप इसमें देख सकते हैं, ये पूरे निर्देश आप पढ़ लीजिए। ये डॉक्यूमेंट्स, शपथ पत्र, ये सारे आपको जो है नियुक्ति के टाइम से पहले पहले बनवा करके तैयार रखने हैं, ठीक है। ये निर्देश आप इसमें पढ़ लीजिए। अब इसके अंदर आपको जो मैं है वो लिस्ट दिखाऊंगा टीएसपी और नॉन टीएसपी की। 22 नंबर का पॉइंट देखिए, निर्धारित दिनांक तक कार्य ग्रहण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों के नियमानुसार नियुक्ति आदेश निरस्त कर नियुक्ति निरस्त आदेश की प्रति मय मूल आवेदन पत्र इस कार्यालय को भिजवाया जाना सुनिश्चित करें। तो कोई भी अभ्यर्थी अगर निर्धारित तिथि, जो अंतिम तिथि है, उस तक के संबंधित संस्था में जाकर कार्य ग्रहण नहीं करता है तो उसकी जो नियुक्ति का आदेश है वो निरस्त कर दिया जाएगा। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आप देखिए वो लिस्ट ये है। सबसे पहले नॉन टीएसपी एरिया के अभ्यर्थियों की लिस्ट ये देखिए। वरिष्ठ अध्यापक माध्यमिक शिक्षा परीक्षा 2022 विषय अंग्रेजी में गैर अनुसूचित क्षेत्र नॉन टीएसपी हेतु अंतिम रूप से चयनित एवं अभिशास्त्रित अभ्यर्थियों की नियुक्ति हेतु संभाग आवंटन सूची, ठीक है। तो ये पूरी लिस्ट है नॉन टीएसपी एरिया के अभ्यर्थियों की, ये पूरी लिस्ट है, ये आप देख लीजिए। ये नॉन टीएसपी एरिया के अभ्यर्थी हैं, इनको कौन सा जो है रेंज अलॉटमेंट हुआ है वो लास्ट में दिया हुआ है, सबसे लास्ट में अलॉटमेंट अलॉटेड रेंज, ठीक है। ये सबसे लास्ट वाले कॉलम में दिया हुआ है कि कौन सा रेंज जो है इनको आवंटित किया गया है। ये पूरी लिस्ट है, 1461 अभ्यर्थियों की ये पूरी लिस्ट है, ठीक है। तो ये आप पूरी लिस्ट जो है वो देख सकते हैं, ये पूरे अभ्यर्थियों की लिस्ट है। बाकी क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे ज्वाइनिंग के टाइम पर वो आपको जो है पहले से बनवाने हैं, और काउंसलिंग के टाइम पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे वो आप निर्देश आराम से पढ़ लीजिए इसके अंदर, ठीक है। तो पहले आपकी काउंसलिंग होगी और काउंसलिंग वाले दिन ही आपको जो है नियुक्ति और कार्य ग्रहण के आदेश जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। जहाँ पर जो अंतिम तिथि बताई गई है उस तिथि तक जाकर के आपको कार्य ग्रहण करना है। ये पूरी लिस्ट है, ठीक है। ये पूरी लिस्ट देखिए, 1461 अभ्यर्थियों की है नॉन टीएसपी एरिया के, नॉन टीएसपी एरिया के 1461 अभ्यर्थियों की लिस्ट है। इसके पश्चात टीएसपी एरिया के अभ्यर्थियों की लिस्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये अंग्रेजी विषय के अभ्यर्थी हैं जिनका अंतिम रूप से जो है चयन हुआ है, ठीक है।
ये आप पूरी लिस्ट देख सकते हैं। तो आप सभी अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से अग्रिम बधाई और शुभकामनाएं। आप Second grade से फर्स्ट ग्रेड में जाएं और उससे भी आगे फिर प्रगति करें, यही मेरी कामना है। ये देखिए आप पूरी लिस्ट है, ये देख लीजिए। तो ये पूरे अभ्यर्थियों की नॉन टीएसपी एरिया के यानी सामान्य क्षेत्र के जो अभ्यर्थी हैं उनकी ये पूरी लिस्ट है। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट होती है वो समय पर आपके पास में आ सके। ये टोटल अभ्यर्थियों की लिस्ट है, काफ़ी बड़ी लिस्ट है। एक हज़ार चार सौ इकसठ अभ्यर्थी हैं टोटल इसमें नॉन टीएसपी एरिया के।
ये टोटल हो गए एक हज़ार चार सौ इकसठ अभ्यर्थी, ठीक है। और अब है आपके सामने ये टीएसपी एरिया की, ये देखिए वरिष्ठ अध्यापक माध्यमिक शिक्षा परीक्षा 2022 विषय अंग्रेजी के अनुसूचित क्षेत्र यानी टीएसपी हेतु अंतिम रूप से चयनित एवं अभिशस्तित अभ्यर्थियों की नियुक्ति हेतु संभाग आवंटन सूची। तो ये अभ्यर्थियों के रोल नंबर हैं, ये मेरिट नंबर है, ये विद्यार्थी का अभ्यर्थी का नाम, ये पिताजी का नाम है और ये अलॉटेड रेंज है, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए, ये टीएसपी एरिया की है, ये टीएसपी एरिया के अभ्यर्थी हैं। टोटल हैं 103 अभ्यर्थी, टोटल 103 अभ्यर्थी हैं ये। ये आप देख लीजिए टोटल 103 अभ्यर्थी, ठीक है। तो ये थी आपके लिए Rpsc 2nd grade भर्ती में सेलेक्टेड और नियुक्ति से रिलेटेड जो अपडेट है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।